नमस्कार, आप देख रहे हैं biztak, मैं हूं रजत देवगन। आज जब इंडियन मार्केट्स की ओपनिंग होने वाली थी तो अंतर्राष्ट्रीय संकेत स्पेशली यूएस मार्केट से ठीक थे, लेकिन एसजेक्स बता रहा था कोई बहुत बड़ी चाल की उम्मीद मत ही करिए तो ठीक। लेकिन बाजार सरप्राइज कर गया, सर पर दौड़ गया, और वो तब जब महंगाई के आंकड़े उम्मीद से बहुत ऊपर आ गए। इस बार जो सीपीआई महंगाई का आंकड़ा आया है वो है 6.52% और ये 5.72% से बढ़ा है। ये किसी भी अनुमान से बहुत ज्यादा था। लेकिन उसके बाद बाजार आज ओपन हुआ 17,840 के लेवल पे, थोड़ा डिप आया, शुरुआती आधे घंटा नर्वस था बाजार, 17,800 के लेवल, लोअर लेवल छुआ, लेकिन उसके बाद जो पलटी मारी और जो तेजी पकड़ी तो 17,954 ये आज के दिन का हाई है। क्लोजिंग हुई है 17,929 के लेवल पे, एक सौ अट्ठावन अंक निफ्टी चढ़ गया। निफ्टी बैंक 366 अंकों की बढ़त के साथ हुआ है बंद, सेंसेक्स 600 अंकों की स्ट्रेंथ के साथ हुआ है बंद। और असल एक्शन तो 11:30 बजे के बाद बना था, बहुत ही जबरदस्त वन वे ट्रैक पे एकदम से बहुत सारे स्टॉक्स चढ़ गए। एडवांस डिक्लाइंस 30 शेयर्स निफ्टी के हरे निशान में, 20 शेयर्स लाल निशान में बंद हुए हैं, लेकिन जो तेजी पकड़े हुआ था निफ्टी का टॉप गेनर वो है यूपीएल। आज लगभग 3.5% के आसपास का उछाल स्टॉक पे देखने को मिला। और index heavyweights ITC, Reliance Industries, इनका बहुत सहारा मिला। आईटीसी आज 3% ज्यादा चढ़ा है, रिलायंस इंडस्ट्रीज 2.5% के करीब चढ़ा है। इसके अलावा अदानी ग्रुप में दोनों ही स्टॉक्स अदानी एंटरप्राइजेस और अदानी पोर्ट्स तेज होते हुए नजर आए। अदानी एंटरप्राइजेस पे आज नतीजों का इंपैक्ट था, लेटर हाफ में एकदम से स्पाइक अप देखने को मिला इस स्टॉक में। निफ्टी लूजर्स में अपोलो हॉस्पिटल को पाएंगे आप, 2.5% नीचे हुआ है बंद। इसके अलावा Eicher Motors, SBI Life, BPCL और ग्रासिम जैसे स्टॉक्स भी आज हल्के हो गए, एक परसेंट से, से सवा दो परसेंट के आसपास की गिरावट इन स्टॉक्स पे देखने को मिली। एफएनओ गेनर्स में यूपीएल निफ्टी का ही टॉप गेनर है, तो वायदा कारोबार पे भी आज इसने छलांग लगाई लगभग पौने चार परसेंट के आसपास की। आईटीसी 3% से ज्यादा चढ़ा है। सिटी यूनियन बैंक बहुत पिटाई हुई थी कल के सत्र में, आज थोड़ा सा रिकवर कर गया। इसके अलावा Reliance Industries, Bank of Baroda आज एक्शन में थे। रिलायंस तो आज खैर बहुत जबरदस्त कंट्रीब्यूशन निफ्टी को आज तेज करने में रिलायंस इंडस्ट्रीज का कंट्रीब्यूशन अव्वल है, और दूसरा आईटीसी। इसके अलावा एफएनओ लूजर्स में नवीन फ्लोरीन 4% ढेर हो गया। इसके अलावा इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस सवा तीन परसेंट टूटा है। हनीवेल ऑटोमेशन, बालकृष्ण इंडस्ट्रीज और पीआई इंडस्ट्रीज ढाई परसेंट से लगभग तीन परसेंट सवा तीन परसेंट के आसपास लुढ़कते हुए नजर आए। अदानी ग्रुप पे खबरों का असर डेफिनेटली देखने को मिल रहा था आज के सत्र में भी, और जो खबरें ट्रैक हो रही थी वो मैं आपको बताता हूं, वो है आपकी स्क्रीन पे। सबसे पहले तो अदानी ग्रुप ने ग्रोथ लक्ष्य और कैपेक्स में कटौती की खबरों का खंडन कर दिया। ये खबरें कल थी कि कैपेक्स रिड्यूस होगा और ग्रोथ जो एफ वाई ट्वेंटी फोर में अनुमानित है उसमें लगभग 50% का ड्रॉप देखने को मिल जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। ग्रुप, अ, बोल रहा है कि, अ, बहुत ही सॉलिड फुटिंग पे है, फाइनेंशियल हेल्थ बहुत स्ट्रांग है, सारे प्रोजेक्ट्स फाइनेंशियली, अ, अच्छे बैक्डअप हैं और आने वाले समय के लिए वो डिलीवर करेंगे सभी प्रोजेक्ट्स। थोड़ा देर जरूर हो सकती है लेकिन कोई भी प्रोजेक्ट रद्द नहीं किया जाएगा। दूसरा, आज गृह मंत्री अमित शाह ने जो बोला अदानी ग्रुप के ऊपर, वो भी आज लाइमलाइट में रहा। अदानी मामले पर ना तो बीजेपी कुछ छिपा रही है और ना ही डर रही है, ये उनकी स्टेटमेंट थी जो एएनआई में इंटरव्यू उन्होंने बोली। लेकिन उसके बाद आज हमने बहुत सारे स्टॉक्स जो थे अदानी ग्रुप के वो 5% के लोअर सर्किट पे ही लगे देखे। कुछ इक्के दुक्के स्टॉक्स ही आज तेजी पकड़े हुए थे क्योंकि अभी भी रेगुलेटरी ओवरहैंग जो है वो बना ही हुआ है और ऊपर से जरूरत पड़ने पर एनफोर्समेंट एक्शन ले सकते हैं, सेबी ने ऐसा बोला, लेकिन अभी फिलहाल ये प्रिलिमिनरी स्टेजेस पे है जांच और इसके ऊपर अभी इसकी बारीकियों लेकर कुछ भी कमेंट करना ठीक नहीं होगा, सेबी ने सुप्रीम कोर्ट में बोला था। तो इसके चलते जब भी सेबी कुछ भी एक्शन लेगी तो ऑब्वियसली वो अदानी ग्रुप के समूह के स्टॉक्स पे तो असर डालेगा ही। अदानी ग्रुप ने आपको याद होगा इंडिपेंडेंट रिव्यू करवाने की बात की थी, तो उसके लिए एक नियुक्ति कर ली है ग्रांट थॉर्टन, इनको एज इंडिपेंडेंट ऑडिटर नियुक्त किया गया है। अदानी ग्रुप की दो बड़ी कंपनियां जल्द शॉर्ट टर्म कमर्शियल पेपर के कर्ज का प्रीपेमेंट करने जा रही हैं और ये जो दो ग्रुप कंपनियां हैं, जो बड़ी ग्रुप कंपनियां हैं अदानी ग्रुप की, उन्होंने कमर्शियल पेपर के जरिए लगभग पांच हजार करोड़ रुपए जुटा रखे हैं। तो वही बात है कि डेट रिडक्शन पे कंपनी का फोकस बहुत ज़्यादा है, ग्रुप का फोकस बहुत ज़्यादा है। अदानी ग्रुप में निवेश के लिए Abu Dhabi international holding corp से बातचीत हो रही है, सूत्रों के हवाले से खबर थी, और ये जो रकम इन्फ्यूज हो सकती है ये एक से एक पॉइंट पाँच बिलियन यूएस डॉलर्स की हो सकती है, जो Abu Dhabi international holding corp Adani group कंपनियों में डाल सकता है। किस रूट के जरिए होगी अब इस पर कुछ भी नहीं कहा जा सकता और ये डेवलपमेंट होगी भी कि नहीं ये समय बताएगा, लेकिन हाँ अगर ऐसी स्टेटमेंट्स आई तो ये कॉन्फिडेंस बढ़ाने वाली स्टेटमेंट्स होंगी। ऊपर से अगर आप आज स्टॉक्स देखो तो अदानी एंटरप्राइजेस लगभग दो परसेंट के आसपास उछला, अदानी पोर्ट्स लगभग दो परसेंट के आसपास उछला, बाकी सब Adani Wilmar, Adani transmission, Adani power, Adani green, Adani total gas ये पाँच पाँच परसेंट के लोअर सर्किट पे लगे हुए थे आज। अंबुजा दो परसेंट गिरा है, एसीसी आधे फीसदी के आसपास चढ़ा है और एनडीटीवी पाँच परसेंट के लोअर सर्किट पे था। सेक्टर स्पेसिफिक कहां खरीदारी हो रही थी? IT में। IT stocks defensive play हुआ मार्केट में फिर से। IT में इंफोसिस लीड कर गया, डेढ़ परसेंट के आसपास उछला है। Coforge, Wipro, Mphasis, Tech Mahindra, HCL Tech जैसे स्टॉक्स में आज हरियाली देखने को मिली। ऑयल एंड गैस में तो रिलायंस लीड कर ही रहा था, इंडेक्स को तो बहुत सपोर्ट किया, लेकिन उसके बाद ऑयल इंडिया ये पिछले कुछ दिनों से आउट परफॉर्म कर गया है ये स्टॉक नतीजों के बाद। छह परसेंट आज भी चढ़ा है। जीएसपीएल लगभग चार परसेंट चढ़ा है। एमजीएल और एचपीसीएल जैसे स्टॉक्स में आज हरियाली देखने को मिली। बैंकिंग, फाइनेंशियल्स, इनमें एक्शन तेज था। बैंक्स में दोनों आज पीएसयू बैंक्स और प्राइवेट बैंक्स में आज स्ट्रेंथ देखने को मिल रही थी। पीएसयू बैंक्स में Indian bank, bank of Baroda, Canara bank, PNB, SBI जैसे स्टॉक्स में एक्शन तेज था। इसके अलावा प्राइवेट बैंक्स में city union bank, ICICI bank, Axis, HDFC bank जैसे स्टॉक्स हरियाली में थे। फाइनेंशियल्स में Bajaj finance, PFC, Shriram finance, SBI card, HDFC में पॉजिटिव टेरिटरी की क्लोजिंग हुई है। रियल्टी आज दबाव में था, जिसमें लीड कर रहा था इंडिया बुल्स रियल एस्टेट, ढेर हो गया स्टॉक, आठ परसेंट टूटा है। सनटेक लगभग चार सवा चार परसेंट टूटा है। Phoenix limited, Lodha, Godrej property, Sobha जैसे स्टॉक्स आज हल्के होते हुए नजर आए। मिड कैप गेनर्स में काउंटर स्पेसिफिक अप्रोच है और इस अप्रोच को कैप्चर करना बहुत मुश्किल है क्योंकि एकदम से शार्प स्पाइक अप है, लेकिन आज एनएफएल फर्टिलाइजर स्टॉक्स में आज एक्शन स्ट्रॉन्ग था। एनएफएल लगभग सोलह परसेंट उछला है, मिर्जा इंटरनेशनल लगभग चौदह परसेंट के आसपास उछला है। इसके अलावा HBL power, Suprajit, Finolex cables, Kochi shipyard, ये कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जो पांच परसेंट साढ़े छह परसेंट उछले हैं। Elgi equipment, RCF, Gokaldas exports, Marksans, Poonawalla, Dishman Carbogen, इन स्टॉक्स में भी एक्शन तेजी की ओर था, साढ़े तीन परसेंट से पांच परसेंट उछलते हुए नजर आए। बावन हफ्ते के उच्चतम स्तर पे कुछ स्टॉक्स जाके खड़े हुए, जिसमें एपीएल अपोलो था, सीजी पावर, कमिंस और फिनोलेक्स केबल्स, ये स्टॉक एक साल की ऊंचाई पे आपको दिखाई देंगे। अब आगे क्या होगा अदानी ग्रुप स्टॉक्स पे ही फोकस रहेगा, क्योंकि देखो रेगुलेटरी ओवरहैंग है, रेगुलेटरी रिस्क इसमें बहुत ज़्यादा है और देखते हैं कॉर्पोरेट गवर्नेंस इश्यूज़ के ऊपर कुछ अगर अगर सेबी ने कुछ भी फाइंड आउट कर लिया तो वो तो आफत बनने ही वाली है। लेकिन चलो ऐसा ना हो अभी फिलहाल। अभी तो पहले तो गेंद सरकार के पाले में है, क्योंकि कमेटी के गठन पर कल तक सरकार को सुप्रीम कोर्ट में जवाब देना है, तो वो डेवलपमेंट है। और उसके बाद शुक्रवार को तो सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग है ही। अमेरिका के महंगाई के आंकड़े अब बहुत क्रूशल होंगे। इंडिया में तो महंगाई बढ़ गई, लेकिन अमेरिका में फोकस एरिया बढ़ जाएगा, क्योंकि वहां पर जैसी महंगाई का आंकड़ा होगा उसका एक बड़ा इंपैक्ट जो है वो यूएस मार्केट्स पे पड़ेगा। वहाँ के फेड चेयर क्या कमेंट करते हैं उसको बहुत क्लोजली ट्रैक किया जाएगा और वर्ल्ड मार्केट्स पे वो इंपैक्ट डाल देंगे। रिलायंस आईटीसी ने आज बाजार की कमाल संभालने की कोशिश की है और निचले स्तरों से खरीदारी डेफिनेटली इन स्टॉक्स पे बहुत राहत देगी, क्योंकि लीडरशिप की कमी थी, खल रही थी लीडरशिप। अब ऐसा लग रहा है रिलायंस आईटीसी, IT stocks, कुछ चुनिंदा फाइनेंशियल स्टॉक्स में स्ट्रेंथ लौटनी शुरू हुई है। बाजार में अभी फिलहाल कुछ भी कहना, कोई डायरेक्शनल मूव ढूंढना बहुत मुश्किल है, लेकिन हाँ बुल्स और बियर्स के बीच में तगड़ी टक्कर होगी, क्योंकि 18,000 की कॉल स्ट्राइक पे बहुत तगड़ी कॉल राइटिंग हो रखी है 18,000 पे, और नीचे 17,800 के पुट पे बहुत तगड़ी पुट राइटिंग हो रखी है, तो एक रेंज में है। और टेक्निकली भी 17,750 के नीचे क्लोजिंग नहीं दिखाई है पिछले कुछ दिनों से, तो 17,750, 17,800 का लेवल जो है बहुत ही अच्छा सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। और ऊपर 17,972 जो कि बजट दिन का हाई है उसको अभी तक अटेम्प्ट ही नहीं कर पा रहे हैं। तो हाँ, बाजार तेज तभी होगा 17,972 के लेवल के ऊपर चला जाए, उसके ऊपर क्लोज कर जाए, तो उसके बाद तो बुल्स का कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंस जो होगा वो स्काई रॉकेट हाई हो जाएगा। लेकिन जब तक 17,750, 17,800 के लेवल को बचाए रखेंगे तब तक ये बाय एंड डिप्स की मार्केट बनी होगी और काउंटर स्पेसिफिक मूवमेंट्स तेज देखने को मिल सकती है। और उम्मीद कर सकते हैं कि अगर 17,750, 17,800 होल्ड कर गया तो एक बड़ी चाल की तैयारी बाजार कर जाए।